प्रभुईश मसी के नाम में प्रभाद बंदर मतीरति सुसमाचार पाच्वा अध्याय इसकी आठवी आयत धन्य है वे जो मेल करवाने वाले हैं क्योंकि ये परमेशर के पुत्र कहलाएंगे मदद या सहायता करने वाले ही दुश्मन बन बैठी तो फिर चाहे वो घर हो या मंदर क्लेश का एक कारण बन जाता है इस संसार में ऐसा कोई भी राज्य नहीं जहां पे समाधान है इसलिए हमको शांती समाधान दून के नहीं जाना है बलकि हम जहां जाएं वहां शांती समाधान प्रदान करना है जहां पे क्लेश और नफरत होगी वहां शांती नश्ट होगी जहां शांती होगी उदर क्लेश और नफरत नहीं होगी परमेशने हमको हाथ इसलिए दिये हैं कि हम एक दूसरे को गले लगा सकी ना कि एक दूसरे को धका दे सिर्फ एक शब्द से ही दो लोगों के बीच की शांती नश्ट हो सकती है और उसके बाद हजार शब्दों से भी उसको ठीक नहीं किया जा सकता बंदनों को तोडने वाले नहीं बल्कि जोडने वाले बने दूसरों पे कीचड और उन्हें गलत ना बोलते हुए हमारे अच्छे स्वभाव और दोस्ती से इस संसार को जीने के लिए एक अच्छी जगे बनाएं अगर ऐसा होता है तो सुख शान्ती और समाधान हम में भी होगा और हमारे दुआरा दूसरों को भी सुख शान्ती और समाधान मिलेगा इसके लिए आज की सुभा परमेश्वर हमारी सहायता करें ये हैं हमारे सुर्गे पिता परमेश्वर, इस सुन्दर सुभा के लिए तिरा स्तुती और धनेवाद करते हैं, हम शांती और समाधान नश्ट करने वाले ना बने, बल्कि समाधान देने वाले बनके परमेश्वर का पुत्र कहलाने योग्य तू हमको बनाना, आपकी कृपा आज की सुभे हम पे बरसाना, प्रार्थना सुना इसके लिए धनेवाद, प्रभू इश्वर मसी के नाम से मांगते हैं, एमें मांते पार जाएंगे